दोस्तो नमासकार दोस्तो इसो की एक सबसे बड़ी खबर ये आ रही है कि जिन लोगों को ये लग रहा था कि एंसीबी-Bollywood celebrities से पूस्त आज के नाम पर सिर्फ उनके साथ परेट करवा रही है उन्हें चाय नास्ता करवा रही है और चाय नास्ता करवाने के बाद उन्हें घरबर छोड़ दे रही है वो अपने फिल्मों में बैस्त हो जा रहे हैं अपने नीजी जिन्दगी में बैस्त ह जा रहे हैं तो अब उनकी राय जो है वो गलत होते हुए नजर आ रही है क्योंकि NCB ने ओर्ड में एक रजी दाखिल किये जिसमें NCB ने भारती सिंग और उनके पती हर्ष लिंबाचिया की जो बेल थी उसको कैंसल करवाने की बात कही है बेल कैंसल करवाने की बात इसलिए कह क्योंकि NCB के हाथ में ऐसी जानकारी मिल रही है कि NCB को भारती सिंग के बारे में बहुत बड़ी जानकारी मिली है बहुत बड़ा सबूत मिला है अब ये कितना बड़ा सबूत है कितनी बड़ी जानकरी है फिलाल इसके बारे में नहीं पता लेकिन जो पहली खबर ये निकल करा रही है कि NCB ने भारती सिंग और उनके पती हर्ष लिम्बाचिया की बेल एप्लिकेशन को रद करवाने की बात कह दिये NCB बेल एप्लिकेशन इसलिए कैंसल करवाने की बात करी है क्योंकि जहां तक पहली नजर में ये बात नजर आ रही थी कि भारती सिंग जो सिर्फ ड्रक्स का सेवन कर रही थी ड्रक्स को ले रही थी लेकिन अब एक बात ये निकल कर आ रही है कि हो सकता है कि शायद भारती सिंग और हर्स लिमाचिया ये लोग ड्रक्स को कहते है कि इसका कमर्सियल यूज भी कर रहे थे कमर्सियल यूज यानि बेचने का जो काम होता है वो कर रहे थे तो सिर्फ भारती सिंग और हर्ष लिमाचिया नहीं जितनी भी celebrity थे इन सभी से पूस्ताज की जाएगी इन सभी की जाच परताल की जाएगी कि क्या ये लोग drugs को सिर्फ लेते थे या drugs का ब्यापार भी करते थे ड्रग्स को ड्रग्स की खरीद वरक्द भी किया करते थे तो अगर ऐसी चीज निकल कर सामने आती है तो ये समझ लेजिए कि भारती सिंग का करियर वाकई बरबाद हो जाएगा जो की उनके फैंस बिलकुल नहीं चाहेंगे कि भारती सिंग के साथ ऐसा हो या भारती सिंग खुद भी नहीं चाहेंगे कि उनके साथ ऐसा हो अगर भारती सिंग यहाँ पर गलत नहीं है तो उन्हें डरने की जरुवत नहीं है लेकिन अगर भारती सिंग ड्रस्क से साथ इस तरके मामले म को रद्य करने की बात कोड में कही है तो आपकी इस वीडियो को लेकर क्या रहा है आपको क्या लगता है कि भारते सिंग सिर्फ ड्रक्स का सेवन करती थी या वो ड्रक्स का कमर्सल यूज भी किया करती थी आपकी जो भी रहा है कॉमेंट करके बताईए तब तक देखते रहे आपकी बात मेंगेश के साथ धन्यवाद